Hello dear students, welcome to my class. आज की क्लास के में हम जानेंगे अबाउट अर्थक्वेक। अर्थक्वेक क्यों आता है, कैसे आता है, इसके पीछे का साइंस क्या है। बहुत ही सरल भाषा में आज हम जानेंगे अर्थक्वेक के बारे में। तो विदाउट एनी डिले आइए स्टार्ट करते हैं। क्यों आता है अर्थक्वेक? जब टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में टकराती हैं तब ये अर्थक्वेक आते हैं। अब ये टेक्टोनिक प्लेट्स क्या हैं? टेक्टोनिक प्लेट्स को समझने से पहले हमें अर्थ, जो अपना ब्यूटीफुल अर्थ है, उसकी स्टडी करनी पड़ेगी, उसकी फॉर्मेशन की स्टडी, उसके स्ट्रक्चर की स्टडी करनी पड़ेगी। हम डीप में नहीं जाएँगे लेकिन बेसिक स्टडी करेंगे। अगर मैं अर्थ की लेयर की बात करूं, ये अर्थ है अपना ब्यूटीफुल, राइट। जो सबसे अंदर वाला पार्ट होता है इसको बोलते हैं हम कोर, ठीक है। नेक्स्ट होता है मेंटल, फिर सबसे ऊपर की लेयर उसको बोलते हैं crust. This is crust, this layer is known as mantle and this is core, right. जो आउटर कोर होता है ये, ये लिक्विड फॉर्म में होता है, ये कंप्लीटली एक लिक्विड फॉर्म में होता है। इनके ऊपर टेक्टोनिक प्लेट्स मूव कर रही होती है, ठीक है ना। टेक्टोनिक प्लेट्स मूव कर रही होती है और जब ये प्लेट आपस में टकराती हैं और जब ये प्लेट आपस में टकराती तो इनसे एक एनर्जी रिलीज होती है और इस एनर्जी से हम फील करते हैं कंपन, जिसको हम कहते हैं भूकंप, जिसे हम भूकंप कहते हैं या अर्थक्वेक कहते हैं, ठीक है। कि अब क्या होगा, ये अपना अर्थ है ब्यूटीफुल, उसका एक, अ, ग्लोब का एक रिप्रेजेंटेशन है। तो अब आपने देखा हो जब कोई भी दो ऑब्जेक्ट, अगर ये ऑब्जेक्ट ए है और ये ऑब्जेक्ट बी है, ठीक है, जब ये दोनों ऑब्जेक्ट आपस में टकराएँगी, जब ये टकराएँगी तो ऑब्वियस सी बात है कि इनसे क्या रिलीज़ होगी, एनर्जी रिलीज़ होगी। और ये जब एनर्जी रिलीज़ होती है तो इससे क्या होती है, ट्रेम्बलिंग होती है, कंपन फील होती है, जॉल्ट्स फील होती हैं हमें, ठीक है। जो हमें, अ, कंपन जो होता है जिसको, जिसके कारण भूकंप आता है, ठीक है ना। जो ट्वेल्व टेक्टोनिक प्लेट्स है उसमें जो most of the twelve tectonic plates है उन सभी के नाम यहाँ पर गिवन है, लेकिन हमें ट्वेल्व टेक्टोनिक प्लेट्स की वजह से नाम याद करने की तो ज़रूरत नहीं है। अब ये ट्वेल्व ही नहीं है, ये मेजर है, माइनर है, राइट, ऐसे करके बतेरी, अ, टेक्टोनिक प्लेट्स जो उस जो आउटर, अ, कोर है उसके ऊपर मूव कर रही होती है, ठीक है ना। तो उनसे टकराने से एनर्जी निकलती है जिससे भूकंप आता है।
लेकिन ये प्लेटें टकराती क्यों हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक्चुअली, क्या रीज़न है जो ये प्लेटें टकराती हैं? अब जाहिर सी बात है, अगर कोई ऑब्जेक्ट ट्रैवल कर रही है, ठीक है, अगर कोई ऑब्जेक्ट ट्रैवल कर रही है, अब ट्रैवल करने से क्या होगा, कुछ ऑब्जेक्ट या तो दूर चले जाएंगे या कुछ ऑब्जेक्ट बहुत ही पास आ जाएंगे। अब वो कुछ इतने पास आ जाते हैं कि वो एक दूसरे को कोलाइड कर जाते हैं। जब वो कोलाइड करते हैं तो उनके बीच से एनर्जी रिलीज होती है, और एनर्जी रिलीज होती है तो हमें कंपन महसूस होता है, जिसे हम भूकंप का, भूकंप के नाम से जानते हैं, ठीक है। जब प्लेटें टकराती हैं तो क्या होता है, इसमें भी जब प्लेट्स, टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में टकराती हैं तो इसमें तीन, अ, फेजेस होते हैं, तीन कंडीशन होते हैं। एक होती है डाइवर्जेंट, एक होती है कन्वर्जेंट, एक होती है ट्रांसफॉर्म फॉल्ट्स। इन तीनों में क्या डिफरेंस है? जो डाइवर्जेंट होती हैं इसमें प्लेट एक दूसरे से दूर भागते हैं। जब प्लेट एक दूसरे से दूर जाते हैं तो create a new sea floor, एक सी फ्लोर बन जाता है, because नीचे का जो मैग्मा है वो ऊपर आ जाता है, ठंडा हो जाता है, ठीक है ना, ये सी फ्लोर बन जाता है, ट्रेंचेस वगैरह बन जाते हैं। ये तो कब होगा? डाइवर्जेंट के केस में। अगर कन्वर्जेंट की बात करें, इसमें दो प्लेटें आपस में एक दूसरे पर चढ़ जाती हैं। अब ज़्यादा, जो ज़्यादा हैवियर होता है वो बिल्कुल उसके ऊपर आ जाता है, और जो, अ, शैलो होता है वो कमज़ोर होता है वो उसके नीचे आता है। इससे क्या होता है, ट्रेंचेस वगैरह बन जाते हैं, ठीक है, ओवरलैप कर जाते हैं दो प्लेटें, तो ट्रेंचेस वगैरह इसमें बनते हैं। और ट्रांसफॉर्म फॉल्ट क्या होते हैं, ये side by side without any destroy क्या करते हैं, लैंड मास को आगे पीछे शिफ्ट कर लेते हैं। एक ईस्ट में जाएगा तो वेस्ट में जाएगा, एक नॉर्थ में जाएगा तो और एक साउथ में जाएगा। तो जब ये प्लेटें टकराती हैं, लेकिन जब ये प्लेटें टकराती हैं तो ऐसा क्या होता है जो हमें भूकंप फील होता है? तो जब ये प्लेटें टकराती हैं तो इनसे एक एनर्जी निकलती है जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं सीस्मिक वेव्स और हिंदी में कहते हैं भूकंपीय तरंगे, राइट। अभी मैंने बताया आपको कि जब दो ऑब्जेक्ट आपस में टकराएंगे तो उनसे एनर्जी रिलीज होगी। ये उसी तरह होता है जब आप एक बकेट लो और उसमें बकेट लो और उसमें पानी है और इसमें कंकड़ फेंको, तो जैसे ही आप इसमें कंकड़ फेंकोगे तो इसमें क्या होगा, चारों तरफ एक वेव्स आपको दिखाई देंगी। सेम यही कॉन्सेप्ट होता है भूकंप का। ये कॉन्सेप्ट है भूकंप का। जब दो प्लेटें आपस में टकराती हैं तो उससे क्या निकलती है, एनर्जी, और ये एनर्जी पूरी अर्थ की जो सरफेस है उसके ऊपर ट्रैवल करती है, जिससे कंपन होता है, ट्रेम्बलिंग होती है, ठीक है, और हम उसे भूकंप कहते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर आप देखिए कि अगर दो टेक्टोनिक प्लेट्स इस फोकस पे टकराई होंगी तो एनर्जी निकलना कहाँ से स्टार्ट हुआ होगा, इस फोकस से स्टार्ट हुआ होगा। जब इस फोकस से एनर्जी स्टार्ट निकलना हुआ तो ये क्या होगा, कंप्लीटली चारों तरफ फैलेगी इक्वली डिस्टेंस, ठीक है। जब ये इक्वी डिस्टेंस चारों तरफ फैल जाएगी तो हमें क्या फील होगा, कंपन फील होता है, ठीक है ना। तो अब इसके बिल्कुल ऊपर क्या होता है, ये एपिसेंटर होता है। हम कहते हैं ना इसका एपिसेंटर कहाँ का, भूकंप कहाँ हुआ। एक्चुअली भूकंप तो नीचे हुआ है, प्लेटें तो ज़मीन के नीचे टकरा रही हैं, मेंटल, अ, मेंटल के नीचे कोर के ऊपर टकरा रही हैं, लेकिन बिल्कुल अगर उसके वर्टिकली डिस्टेंस पे हम जाए तो हम उसको बोलते हैं एपिसेंटर लैंड पे कि इसका एपिसेंटर कहाँ पर है। जहाँ पर एपिसेंटर होगा वहाँ पर डैमेज बहुत ही ज़्यादा होती है जब भूकंप होता है। प्लेटें पृथ्वी की कितनी नीचे तक होती है, कितनी सतह की कितनी नीचे होती है, जाहिर सी बात है अगर वो नीचे है तभी सपोज करो आप, अगर वो प्लेटें इतनी नीचे हैं तब भी भूकंप आता है तो हमें कितना ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, उसके ऊपर कितना प्रभाव पड़ता है। लेकिन अगर ये बिल्कुल ऊपर आ जाए तो कैसा होगा, एक्चुअली जो प्लेट्स वगैरह होती है वो अर्थ के सरफेस से थर्टी टू फिफ्टी किलोमीटर नीचे होती है। लेकिन अगर आप यूरोपियन कंट्रीज़ वगैरह में जाओ तो वहाँ पर उसकी जो डेप्थ है किसी किसी जगह कम भी मिलती है, ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पर यही रेंज हो। भूकंप के केंद्र और तीव्रता का क्या मतलब है? भूकंप के केंद्र और तीव्रता से मतलब ये है कि जो प्लेटें आपस में जो टकराई हैं, सपोज करो ये अपना ब्यूटीफुल अर्थ है, सरफेस है, यहाँ पर एक लड़का है, ठीक है, एग्जाम्पल करो, और दो प्लेटें यहाँ पर टकराई हैं आपस में। जैसे प्लेट अगर यहाँ पे एनर्जी निकली हुई है तो इसका फोकस तो ये है ना, लेकिन अगर मैं इसका एपिसेंटर निकालूँ तो एपिसेंटर ये निकलेगा, तो इसको बोलते हैं भूकंप का केंद्र। अब इसकी तीव्रता कितनी है ये डिपेंड करता है कि इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है, कितने कम एरिया में ये ज-, कितना ज़्यादा अपना, अपनी फ्रिक्वेंसी एनर्जी को वो डिस्ट्रीब्यूट करती है, ठीक है। अगर आप मानो एक एग्जांपल के लिए, मैंने यहाँ पे एक बंदा है, ये परफ्यूम यहाँ पे लगा के घूम रहा है, तो इसके सराउंडिंग जो चारों तरफ है उस परफ्यूम की जो खुशबू है बहुत अच्छी, अ, महसूस सबको होगी। लेकिन अगर ये यही बंदा दो मीटर की दूरी पे खड़ा है इससे, तो यहाँ पे परफ्यूम की खुशबू उतना, अ, अफेक्ट नहीं करेगी, because क्योंकि काफ़ी डिस्टेंस है, उसके जो वेव्स है उतनी दूरी ट्रैवल नहीं कर पाएगी। तो वही कॉन्सेप्ट है यहाँ पर कि अगर रिएक्टर स्केल पर सेवन या सेवन से अबव हो तब कहा जाता है कि जो भूकंप है उसकी जो फ्रिक्वेंसी है उसका जो इम्पैक्ट है बहुत ही हजार्डस है, बहुत ही पावरफुल होता है। अगर कम है तो वो कम है और ज़्यादा है तो बहुत ही ज़्यादा होता है, और डिपेंड करता है इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है, ठीक है ना, फ्रिक्वेंसी पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है।
अब इस डायग्राम में आपको समझ में आ जाएगा कि उसकी फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड क्यों करती है कि भूकंप का सेंटर कहाँ है। टेक्टोनिक प्लेट्स आप सपोज कीजिए यहाँ पर टकराई होंगी, ठीक है, फोकस इसका ये, लेकिन एपी सेंटर लैंड के ऊपर, सरफेस के ऊपर ये होगा। अब ये जो ट्री है इसके बहुत ज़्यादा पास है और ये हाउस है इसके बहुत ज़्यादा दूर है, तो जो ट्री है ये ज़्यादा अफेक्ट होगा, ज़्यादा ट्रेम्बलिंग होगी, ज़्यादा वाइब्रेशंस आएंगी, तो ये इसका डैमेज, इसको बहुत ज़्यादा डैमेज होगा। अगर ये हाउस है इसको डैमेज बहुत ही कम होगा बिकॉज ये एपी सेंटर से दूर है, ठीक है ना। तो इस वजह से डिपेंड करता है कि फ्रिक्वेंसी कितनी ज़्यादा आती है सीज्मिक वेव्स की, तभी पता कर सकते हैं कि हम कि वो कितना ज़्यादा हजार्डस है, कितना ज़्यादा डैमेजफुल है हमारे लिए। भूकंप की गहराई से क्या मतलब है? अभी मैंने बताया कि भूकंप की गहराई का मतलब यही है कि जो उसका जो फोकस है वो सरफेस से कितनी नीचे है। अगर उसकी तीव्रता, अगर उसकी फ्रिक्वेंसी कम है तो वो भूकंप बहुत ही स्मॉल माना जाता है या फिर बहुत ही लो पावर का माना जाता है। लेकिन अगर उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा है तो वो भूकंप, वो जो अर्थक्वेक है बहुत ही हाई पावरफुल माना जाता है। उसकी रिएक्टर स्केल पे भी उसकी जो मेजरमेंट है, मैग्नीट्यूड है, वो भी बहुत ज़्यादा आती है। जाहिर सी बात है, अगर ये हाउस की अगर मैं बात करूँ, ये बिल्डिंग, ब्यूटीफुल बिल्डिंग आप जो देख रहे हो, ये इसका एपी सेंटर है। अब ये एपी सेंटर से बहुत दूर है, तो जो इनके आसपास के एरिया होगा यहाँ पे बहुत ज़्यादा डैमेज होगा, लेकिन इसको कोई डैमेज नहीं होगा बिकॉज ये एपी सेंटर से बहुत ज़्यादा दूर है, बिकॉज यहाँ पे इनकी फ्रिक्वेंसी आ ही नहीं रही है। यहाँ पे फ्रिक्वेंसी हाईएस्ट है, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल फ्रिक्वेंसी ना के बराबर है, तो इनको कुछ भी डैमेज नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर इन सभी एरिया में बहुत ज़्यादा डैमेज होगा। क्या भारत को भूकंप का सर्वाधिक खतरा है? ऑफ कोर्स सर्वाधिक तो नहीं है, ज़्यादा तो नहीं है, बट लेकिन हाँ खतरा तो है। लेकिन अगर इंडियन प्लेट्स की बात करें, अब आपको मालूम है गोंडवाना लैंड और अंगारा लैंड वगैरह क्या थे, पहले सब कुछ एक, एक, एक ही जैसा था, पैंथलासा, पेंजिया, राइट। अगर मैं एक आपको डेमो दूँ, ये अर्थ है, ये गोंडवाना लैंड और ये अंगारा लैंड। अगर ये इंडिया वगैरह होगा कहीं पर, यहाँ पे आज से लगभग four point five point billion years पहले, ठीक है ना, एगो, तो जो अर्थ है, वो जो अपना ब्यूटीफुल इंडिया है वो धीरे धीरे यूरेशिया की तरफ ट्रैवल करना स्टार्ट किया था। और जैसे ही यूरेशिया से कोलाइड किया, जैसे ही यहाँ पर ये कोलाइड किया, तो इनके कोलाइड करने से दोनों की ज़मीन के बीच को बहुत ज़्यादा धक्का लगा। इनके बीच से धक्का लगने से क्या होगा, यहाँ पर इनकी जो लैंड मास है वो ऊपर की ओर डाइवर्ज हो गए, ठीक है ना, ऊपर की ओर निकल गए, ठीक है, ऊपर की ओर निकल गए, जिससे हिमालयन रेंज बनी, ठीक है, और दुनिया की सबसे हाईएस्ट माउंटेन जो है, हाईएस्ट पीक है माउंट एवरेस्ट, वो यहीं पर है, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है अगर इंडिया में कल को कोई भूकंप आता है तो यस ऑफ कोर्स हमें भी बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। ये देखो, ये है इंडियन प्लेट, ओके, ऊपर है यूरेशियन प्लेट, नीचे है अफ्रीकन, ऑस्ट्रेलियन, राइट, नीचे और ये अंटार्कटिकन प्लेट है। तो ये सारे प्लेट्स, अगर ये सारी प्लेट्स आपस में टकराती हैं तो आप जस्ट इमेजिन करो कि इंडिया को कितना ज़्यादा डैमेज होगा, कितना ज़्यादा इनको यहाँ पे, अ, डिवेस्टेशन होगा, ठीक है ना। भारत में कौन-कौन से क्षेत्र भूकंप के हिसाब से ज़्यादा खतरे में हैं? इंडिया में जितने भी स्टेट्स हैं उनको चार कैटेगरी में बांटा गया है, zone two, zone three, zone four and zone five. जो जोन टू है वो सदर्न इंडिया का पार्ट है, जहाँ पर सबसे कम खतरे वाले वहाँ पर, अ, रीजन है। जोन जो थ्री है वो मिडिल इंडिया का पार्ट है। जोन फोर नदर्न इंडिया, जैसे दिल्ली वगैरह वगैरह होगी सारे वो, ये सब दिल्ली नदर्न इंडिया में। और जोन फाइव है जो हिमालयन जोन के अंडर में आते हैं, जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर, लेह, लद्दाख वगैरह, यहाँ पर सबसे ज़्यादा खतरा है भूकंप आने का। अब ये देखो जो रेड रेड एरिया है यहाँ पर बहुत ज़्यादा खतरा है, उसके बाद फिर ऑरेंज, फिर येलो, फिर, अ, लाइक ग्रीन और ब्लू, राइट। तो यहाँ पर धीरे धीरे करके ये जोन फाइव जो है मोस्ट डेंजर्ड एरिया है, वहाँ पर सिज्मिक जोन से मोस्ट डेंजर्ड है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा खतरनाक भूकंप आ सकते हैं। भारत में कौन से भूकंप के ज़्यादा सबसे खतरे, ऑफ कोर्स zone four and zone five जो है बहुत ही ज़्यादा खतरे वाला जोन है, जैसे कि नदर्न पार्ट और जो एरिया हिमालयन रेंजेस के आसपास वाला जो एरिया है वहाँ पर भूकंप आने के सबसे ज़्यादा चांसेस है, जिसमें हमारा ब्यूटीफुल दिल्ली भी इंक्लूड है। ओके, वो अब भूकंप के लिए माइक्रो जोनिंग की जाती है। Micro zoning in the sense of that कि हमारे इंडिया में और अदर अदर, अ, कंट्रीज़ में base, based on the seismic activity, तो उनको कंट्री को ना, उनके सिटीज़ को अलग-अलग डिवीजन से बांट दिया जाता है, जिनको कहा जाता है माइक्रो जोनिंग, राइट। तो वो micro zoning based upon that, based upon the seismic activities, उसमें दिल्ली, बेंगलोर और भी बहुत सारे, अ, country, sorry not country, states का माइक्रो जोनिंग हो चुका है according to based of seismic activity.
दिल्ली के तीन ऐसे माइक्रो जोन हैं, ठीक है, जो सबसे कम, ये तो हाई रेज वगैरह है हमारे पास, जो कम खतरे वाले हैं उसमें क्या दिल्ली के रेज वाला आता है, जो मिडिल पार्ट है, दक्षिण सदर्न पार्ट है, नॉर्दर्न पार्ट है एंड द वेस्टर्न पार्ट है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा खतरे वाला है वो नॉर्दर्न, नॉर्थ ईस्ट और ईस्टर्न पार्ट है, जो दिल्ली का सबसे ज़्यादा खतरे वाला हिस्सा है, जहाँ पर भूकंप आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। ये देखो आप जो रेड रेड पार्ट देख रहे हो, ये बहुत ज़्यादा मतलब हाई अलर्ट वाला एरिया है, जहाँ पर भूकंप की इंटेंसिटी है, अर्थक्वेक की जो इंटेंसिटी है बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही पावरफुल है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वेट कीजिए नेक्स्ट पार्ट का। नेक्स्ट पार्ट में मैं इनके सारे कंक्लूजन्स लेकर आऊँगा, क्या रीज़न है, हम भूकंप से कैसे बच सकते हैं, हम अपने घर को कैसे बचा सकते हैं, तो इन सभी का कंक्लूजन मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में लेकर आऊँगा। आई होप अभी ये वाला पार्ट आपको पसंद आया होगा। Thank you very much for watching this video. जय हिंद।